फ्रेंड्स, आप business videos देखते हैं ना, इसका मतलब आप business की लर्निंग करना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग केवल लर्निंग करते हैं, उसको लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं करते। तो आज के वीडियो में ना हम करने जा रहे हैं self assessment test for growth mindset. आपको ये देखना है कि आप ग्रोथ माइंडसेट के व्यक्ति हैं या नहीं। उसके लिए आपको अपने लिए एक टेस्ट लेना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप एक कमरे में शांत होकर अकेले बैठ जाएं, बिल्कुल ध्यान से, अकेले वहां पर हो आप, वहां पर उसका आपके अलावा कोई और ना हो। दूसरा, हर सवाल को ध्यान से लिखें। अभी मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देने वाला हूं, उन क्वेश्चंस को प्रॉपर पेज में, डायरी में नोट करें। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद हर सवाल का जवाब सच्चे मन से आत्मचिंतन करके सही सही लिखें। और हर सवाल का जो अंक है ना वो दस है, मतलब एक प्रश्न का जो आंसर है वो दस नंबर का है। आपको सेल्फ असेसमेंट टेस्ट करना है। उसके बाद क्या होगा, जवाब पूरा हो जाने पर आपको अपनी सफलता के आधार पर, आपने जो जवाब उसमें लिखा है उसके आधार पर दस में से अंक देने हैं। ध्यान रखिएगा, आप उस एग्जामिनेशन को ऐसे चेक करेंगे, उस क्वेश्चन पेपर के आंसर्स को ऐसे चेक करेंगे जैसे आप किसी और का पेपर चेक कर रहे हैं। फाइन। उसके बाद क्या करना है, आपको ये देखना है कि जो सारे के सारे पंद्रह प्रश्न हैं वो दस नंबर के हिसाब से एक सौ पचास अंक का है और एक सौ पचास में से कितने अंक आपको प्राप्त हुए हैं उसका आपको टोटल करना है। और टोटल करने के बाद जो निर्णय आपके पास आएगा उससे ये पता चलेगा कि आपका भविष्य कैसा होगा और भविष्य में आपकी ग्रोथ की कितनी संभावनाएं हैं। फ्रेंड्स, business लर्निंग वीडियोस देखना एक बात है और उस पर अमल करना दूसरी बात है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जब आप सेल्फ असेसमेंट टेस्ट करेंगे ना तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखनी है। नंबर वन कि आपको जो एक सौ पचास में से अगर एक सौ बीस से एक सौ पैंतालीस अंक आते हैं, जैसे डेढ़ सौ में से आपके एक सौ बीस से एक सौ पैंतालीस के आसपास अंक आते हैं, तो आप बिल्कुल सही ट्रैक पर हैं। अब ज़रूरत है केवल आपको अपने ट्रैक की स्पीड को बढ़ाने की, चीज़ों को ठीक से समझने की और समझने के बाद अपने business की ग्रोथ स्ट्रेटेजी में उसको इम्प्लीमेंट करने की। लेकिन ध्यान रखिएगा कि यदि आपके डेढ़ सौ में से नब्बे से सौ अंक आते हैं तो आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और कड़ी मेहनत का मतलब क्या है, चीज़ों को सीखना है, समझना है और इम्प्लीमेंट करना है। कोई प्रॉब्लम आती है उसका सॉल्यूशन ढूंढना है। उसके अलावा अगर आपके पास ना डेढ़ सौ में से केवल सौ, सत्तर से सौ के बीच में अंक आते हैं तो इसका मतलब आपको सही मेंटोर या आपको राइट ट्रेनिंग की ज़रूरत है। दोस्तों, हिंदुस्तान जैसे देश में सबसे बड़ी समस्या क्या है, लोगों को ये लगता है कि मुझे business कोई सिखा सकता है, business तो मैं जन्मजात सीखा हुआ हूँ, या क्या मुझे कोई मेरे business के बारे में समझा सकता है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर आपका जो आंसर है वो सेवेंटी टू हंड्रेड के बीच में है तो आपको business लर्निंग और मेंटोर की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आप जीरो से पैंसठ अंक के बीच में आते हैं ना, ध्यान रखिएगा, टेस्ट में ज़रूरी नहीं कि हर बार एक व्यक्ति हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेकर आए। अगर आपके ज़ीरो से पैंसठ के बीच में आंसर अंक आते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी मानसिकता बदलनी है, अपना परिवेश बदलना है, अपने साथी बदलने हैं, अपने मित्र बदलने हैं।
और ज़रूरत है अपने माहौल को चेंज करने की। यदि आप ये करने के लिए तैयार हैं तभी ये वीडियो आपके लिए कारगर है, वरना अभी के अभी इसको स्किप कर दें। आपके लिए यूजलेस वीडियो है ये, क्योंकि आपको अपने कैलकुलेशन को चेक करना नहीं है, तो कोई फायदा नहीं है इस तरह की वीडियो को देखने का। नेक्स्ट, यदि आप इस टेस्ट में केवल मजे के लिए या केवल ये सुनने के लिए आए हैं ना कि आज तो चलो देखते हैं इसमें क्या बताया जाएगा, तो अभी इसको स्किप कर दें, आपके लिए कोई बेनिफिट नहीं होने वाला इस वीडियो से। आपको करना क्या है, आपको एक कमरे में शांत बैठकर अपने ये सवाल सबसे पहले नोट करने हैं। सवालों के जवाब आप बाद में दीजिएगा, पहले केवल पंद्रह सवाल नोट कीजिएगा। सबसे पहला सवाल क्या है, क्या आप एक सफल बिजनेसमैन या प्रोफेशनल हैं? दोस्तों, सफलता की परिभाषा हर व्यक्ति के लिए अलग होती है। आपको अपनी सफलता के आधार, अपने लक्ष्यों के आधार पर लिखना है कि क्या आप एक सफल बिजनेसमैन या प्रोफेशनल हैं, उसका जवाब आप लिखेंगे। क्या आप ये मानते हैं कि हायर एजुकेशन प्राप्त करके ही business में या प्रोफेशन में सफलता हासिल की जा सकती है? बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि मैं हायर एजुकेशन करूंगा तभी कामयाब होऊंगा, लेकिन बहुत सारे लोग कम पढ़े लिखे हैं लेकिन उसके बावजूद भी ज़्यादा सफल हैं। आप क्या मानते हैं? अपना जवाब विस्तृत रूप में लिखना और उसके बाद अपने आप को अंक देना। उसके बाद, क्या आप मंदी या प्रतियोगिता से बचने के उपाय जानते हैं? फ्रेंड्स, रिसेशन एंड कंपटीशन दो समस्या इकोनॉमी की हमेशा रहने वाली है, है ना। या तो कंपटीशन होगा या रिसेशन हो जाएगा, या तो अर्थव्यवस्था नीचे जाएगी, या अगर अर्थव्यवस्था तेजी पर भी है तो हजारों लाखों लोग उस business में आ जाएंगे, कंपटीशन होगा। क्या उससे बचने के उपाय आप जानते हैं? इसका जवाब सही तरीके से आप लिखना। उसके बाद, क्या आप किसी व्यक्ति, संस्था या कंपनी से प्रभावित या प्रेरित हैं? कई बार क्या होता है हमारी लाइफ में ना, हमारे कुछ इंस्पिरेशन होते हैं जिनको देखकर हम इंस्पायर होते हैं या किसी से हम इन्फ्लुएंस होते हैं। तो आपको देखना है कि क्या कोई व्यक्ति ऐसा है जिससे आप इन्फ्लुएंस हैं, या कोई संस्था ऐसी है, या कोई कंपनी है, तो आप उसके बारे में ज़रूर लिखें। इसका जवाब लिखने से ना ये पता लगता है कि आपका माइंडसेट कैसा है। उसके बाद, क्या आप अपने, क्या आपने किसी प्रकार का प्रशिक्षण या ट्रेनिंग प्राप्त की है? आपको ये लिखना है कि जो काम आप कर रहे हैं उससे संबंधित कौन-कौन सी ट्रेनिंग्स आपने अटेंड की हैं और ट्रेनिंग अटेंड करने के बाद आप अपने business में कितना आगे बढ़ पाए हैं। ये तो हो गए पहले पांच सवाल। दूसरे पांच सवाल जो आपको लिखने हैं, जो काम आप कर रहे हैं उसकी ट्रेनिंग आपने कहाँ से प्राप्त की है, या उसका अनुभव, उसका अनुभव, अनुभव आपने कहाँ से प्राप्त किया है। ज़रूरी नहीं कि ट्रेनिंग हो, बहुत सारी चीज़ें हम एक्सपीरियंस से भी सीखते हैं। आपने कहीं जॉब की है या आपका कोई ऐसा फ्रेंड पार्टनर है जिसके साथ आपने मिलकर उस business को ऑब्जर्व किया है, तो आपको ये लिखना है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसकी ट्रेनिंग या प्रशिक्षण आपने कहाँ से लिया। उसके बाद, क्या पूंजी की समस्या आपको आगे बढ़ने से रोकती है? दोस्तों, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि पैसे की वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, लेकिन लॉजिक ये नहीं है। आप इस सवाल का जवाब लिखेंगे और बाद में मैं आपको बताऊंगा कि करना क्या है, है ना। उसके बाद, क्या आपने अपने जीवन में एक महीने का, एक साल का या पाँच साल का कोई लक्ष्य निर्धारित किया है? आपको पता है कि अगले एक साल में आप क्या करने वाले हैं, अगले पाँच साल में आप क्या करने वाले हैं, अरे यहाँ तक छोड़िए अगले महीने आप क्या करने वाले हैं, क्या आपके पास ऐसा कोई ट्रैक है? तो उसका जवाब आप ज़रूर लिखिए और अपने आप को दस में से अंक दीजिए कि कितने अंक आपके इसमें आते हैं। फाइन। क्या आपका business बंद होने के कगार पर आया है, और यदि ऐसा है तो आपने उस समय पर क्या किया?
ये बात आप बहुत गहनता से लिखिए कि कब कब मेरी लाइफ में ऐसा पॉइंट आया जहां मेरा business बंद होने के कगार पर आ गया और मैंने कैसे उसको सॉल्व किया या बंद कर दिया या कैसे मैं आगे बढ़ा। उसके बाद अगर आप ग्रोथ के लिए, अगर आपको ग्रोथ के लिए पूंजी मिल जाए, अगर कोई इन्वेस्टर आपके पास है और कहे कि ठीक है मैं इतनी कैपिटल देने के लिए तैयार हूं, तो आप उस पूंजी का क्या करेंगे? क्या आपके पास business ग्रोथ के लिए पूंजी को लेकर कोई प्लान है भी या नहीं? मैंने बहुत सारे लोगों के मुंह से सुना है कि अगर पैसे मिल जाएंगे तो करेंगे क्या, अरे हमें तो लोन की ज़रूरत नहीं है, हमें तो फंड की ज़रूरत नहीं है, हमारा business तो बहुत बढ़िया है। अगर आपका business बहुत बढ़िया है और आपके वो पैसे की ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब आपके पास फ्यूचर प्लानिंग ही नहीं है। फाइन, इसका जवाब आप लिखिएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, क्या आपके कर्मचारी या सहकर्मी, मतलब आपके एम्प्लॉयज़ या आपके को पार्टनर जो हैं, आपको आगे बढ़ने से रोकते हैं या मदद करते हैं? अगर ऐसा है तो क्यों है, उसके कारण, उसकी विस्तृत जानकारी आप ज़रूर लिखिए कि वो आपको कैसे हेल्प करते हैं, या तो आपको रोक रोकने की कोशिश करते हैं या आपकी हेल्प करते हैं, इसका जवाब आप लिखिए। उसके बाद क्या आप अपने क्षेत्र में अपना कीर्तिमान स्थापित किया है, मतलब आपने अपना टारगेट बिल्कुल एक लक्ष्य निर्धारित किया है कि मुझे इस लेवल तक पहुंचना है, माइलस्टोन आपने डिसाइड किया है, उसके बारे में आप लिखें क्या माइलस्टोन आपने डिसाइड किया है। वो हो सकता है आपको अपनी मार्केट में सबसे बड़ा business करना है, या आपको अपने स्टेट में बड़ा business करना है, या आपको इंडिया, नॉर्थ इंडिया में करना है, साउथ इंडिया करना है, वेस्ट इंडिया करना है, इंडिया में कहाँ पर करना है, या आपको पूरे इंडिया का सबसे बड़ा business करना है, या पूरे विश्व का सबसे बड़ा business खड़ा करना है। उसके बाद क्या आप ये मानते हैं कि आज के आधुनिक समय में सोशल मीडिया, इंटरनेट मार्केटिंग या डिजिटल मार्केटिंग के जरिए business या प्रोफेशन को बढ़ाया जा सकता है? और यदि ऐसा है तो उसमें आप क्या कर रहे हैं, उसकी विस्तृत जानकारी आप ज़रूर लिखें। ये दोस्तों सेल्फ असेसमेंट है। आज कोई भी ऐसा फार्मूला नहीं है कि कोई व्यक्ति आपको आएगा और ऐसा इंजेक्शन भर के दे देगा कि आप जब कल से business पे जाएंगे तो आप सफल हो जाएंगे। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो असेसमेंट है वो आपका असेसमेंट है, आपके माइंडसेट का असेसमेंट है। अगर आप सही माइंडसेट का असेसमेंट करेंगे तभी आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे। इसके अलावा क्या आप अपनी पांच निजी कमियों को जानते हैं? क्या आपको पता है आपके अंदर पांच ऐसी क्या कमी है जिसकी वजह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं? तो वो ज़रूर लिखें पांच की पांच कमियां। उसके अलावा आप अपनी पांच ऐसी उपलब्धियां क्या हैं जिनके बस पर, जिनके आधार पर आप इस स्तर पर हैं, आप अपनी पांच उपलब्धियां लिखो। जब आप ये पंद्रह के पंद्रह सवालों का जवाब लिख लेना तो सबसे पहले मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि सर मैंने इसको सॉल्व किया और मेरे इतने मार्क्स आ गए हैं। अब दोबारा से बात बोलता हूं, 150 में से 100, 120 से 145 के बीच में आते हैं तो आप सही ट्रैक पर हैं, मेहनत करें और निरंतर आगे बढ़ें। 90 से 100 के बीच में अंक आते हैं तो आपको ज़रूरत है कड़ी मेहनत करने की और चीज़ों को ऑब्जर्व करके, लर्निंग करके सीखने की। इसके अलावा 70 से 100 के बीच में अंक आते हैं तो आपको मेंटोर या ट्रेनिंग की ज़रूरत है। फाइन। और लास्ट बात समझ लीजिएगा, अगर आपके 0 से पैंसठ के बीच में अंक आते हैं तो आपको ये चेक करना है कि आपकी मेंटेलिटी क्या है, आपका माइंडसेट क्या है, क्या आपका माइंडसेट सच में ग्रोथ का है या आपका परिवेश कैसा है, आप कैसे लोगों के साथ में रहते हैं, कैसे आपके साथी हैं, कैसे आपके मित्र हैं, कैसा आपका माहौल है और क्या आपको सच में बदलने की ज़रूरत है। इन सवालों के जवाब आप अपने लिए, अपनी ग्रोथ के लिए करें, क्योंकि इतनी सारी लर्निंग वीडियोस आप देख लेते हैं, वीडियोस देखने के बाद आपको लगता है कि ठीक है जो बोल रहा है वो तो खाली बता रहा है, होगा या नहीं होगा, आपको खुद पर ही विश्वास नहीं होता, आपको अपने माइंडसेट पर विश्वास नहीं होता। इसीलिए ज़रूरत है सबसे पहले अपना आकलन करो। जब आपके आकलन का रिजल्ट आपके सामने होगा ना, तो अभी आप बहुत बेहतर तरीके से अपने business को डेवलप कर पाएंगे। इसके अलावा सच में यदि आपको लगता है कि आपको आपके लक्ष्य, आपके टारगेट जो आपने बनाए हैं वो अचीव करने हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलने वाली हैं business लर्निंग की वीडियो। फ्रेंड्स, ये जो business लर्निंग की वीडियोस है ना, ये मैं किसी बुक्स में से उठा के आपको नहीं बता रहा हूँ, ये मैं as a CEO of Metas Overseas Limited, कैसे छोटी सी फर्म से लेके मेटास ओवरसीज लिमिटेड तक का मैं मैंने सफ़र तय किया, उसकी विस्तृत और गहन जानकारी मैं आपके साथ शेयर करता हूं। और बहुत सारे लोग केवल एंटरटेनमेंट के रूप में उसको देखते हैं, तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। यदि आप लर्निंग को इंप्लीमेंट करेंगे तभी सफल होंगे। उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।